हेलो स्टूडेंट, हमारा ये जो लेसन था बेटा Nationalism In India, इससे पहले आपने बहुत सारे टॉपिक पे हमने बात की थी। तो इससे पहले का जो टॉपिक हमारा था टुवर्ड the civil disobedience, ठीक है, सिविल डिसोबीडियंस की ओर, ठीक है, उसमें आपने देखा साइमन कमीशन के बारे में पढ़ा कि किस तरह से जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसने साइमन कमीशन इंडिया में लाया, ठीक है। उसमें क्या क्या था कि उसको साइमन, सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में इस साइमन कमीशन को बनाया गया था। तो जब साइमन कमीशन इंडिया में आया तो उसमें क्या था, उसका लोगों ने विरोध किया, ठीक है, क्योंकि उसमें एक भी इंडियन मेंबर नहीं था, ठीक है। इसके बाद आपने पढ़ा कि जो पूर्ण स्वराज की जो फुल इंडिपेंडेंस को जो फॉर्मलाइज किया था, ठीक है, लाहौर कांग्रेस सेशन में जवाहरलाल नेहरू ने, तो उन्होंने डिक्लेयर किया कि 26 जनवरी 1930 को फुल इंडिपेंडेंस डे के रूप में मनाया जाएगा, जिसमें जो हमारे जो लोग हैं वो प्लेज लेंगे, ठीक है, इंडिपेंडेंस की, ठीक है। लेकिन इसको क्या है, बहुत कम लोगों का अटेंशन मिला। फिर महात्मा गांधी जी ने सोचा कि भाई हमें इस इसको तो बहुत कम अटेंशन मिला है, तो उनको महात्मा गांधी जी ने सोचा कि उसमें से हमें आ, कुछ ऐसा जो इशू है वो लेना पड़ेगा, कुछ ऐसा आइडिया लेना पड़ेगा जिससे कि लोगों को जो एवरीडे प्रत्येक दिन की दिनचर्या से रिलेटेड हो, ठीक है, और प्रत्येक लोगों से रिलेट करता हो, ठीक है। तो इसी के बारे में आप अब आगे पढ़ोगे। अब हमारा जो अगला टॉपिक है वह है the salt march and civil disobedience movement. Salt march और जो आपने सुना होगा नमक आंदोलन और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, ठीक है। Mahatma Gandhi found in a salt a powerful symbol that could unite the nation. Mahatma Gandhi ji ने आ, पाया कि जो सॉल्ट है वो पावरफुल सिंबल के रूप में यूज़ किया जा सकता है, जिससे कि जो नेशन के जो लोग हैं, नेशन जो है एकजुट हो सकता है, ठीक है। ऑन 31 जनवरी 1930, 31 जनवरी 1930 में ही sent a letter to Viceroy Irwin. उन्होंने एक लेटर भेजा, महात्मा गांधी जी ने एक लेटर भेजा वाइसराय इरविन को, स्टार्टिंग 11 डिमांड। उस लेटर में कितनी डिमांड रखी गई, उसमें 11 डिमांड रखी गई। Some of these were of general interest, कुछ उसमें जो डिमांड थी वो जनरल इंटरेस्ट को लेके थी। Other were specific demand of different classes, और कुछ डिमांड ऐसी थी जो अलग अलग क्लासेस की अलग अलग डिमांड थी। फ्रॉम इंडस्ट्रियलिस्ट टू पीजेंट, और वो अलग अलग लोग कौन थे, एक बड़े हाई क्लास से लेके यानी कि एक इंडस्ट्रियलिस्ट से लेके और एक लोअर पीपुल तक यानी एक पीजेंट तक, सबकी डिमांड उस लेटर में रखी गई। तो कितनी डिमांड थी, 11 डिमांड। और ये वाइसराय इरविन को भेजा, ये जो डिमांड थी वो वाइसराय इरविन को भेजा गया, ठीक है। The idea was to make the demand wide ranging so that all classes within Indian society could identify with them and everyone could be brought together in a united campaign. अब महात्मा गांधी जी का इसके पीछे भी एक क्या था, उद्देश्य था, सब लोगों की डिमांड को डालने का, क्योंकि महात्मा गांधी जी नहीं चाहते थे कि कोई भी जो कम्युनिटी है, कोई भी जो समुदाय है वो आ, अपने आप को अलग माने और वो उनके साथ न एकजुट ना हो, ठीक है। इसलिए उन्होंने एक इंडस्ट्रियलिस्ट से लेके हाई क्लास से लेके लोअर क्लास तक की सारी सबकी डिमांड उसमें रखी, जिससे कि सभी लोग उनसे उनके साथ जुड़ सके, ठीक है।
The most stirring of all was the demand to abolish the salt tax. सबसे जो मीन्स इम्पोर्टेंट उसमें जो डिमांड रखी गई वो ये रखी गई कि जो सॉल्ट है, ठीक है, यानी कि जो नमक है उस पर जो टैक्स लगाया हुआ है ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, उसको हटाया जाए, उसको एबोलिश किया जाए, ठीक है। Salt was something consumed by the rich and the poor alike, क्योंकि आपको मालूम है कि जो सॉल्ट होता है बेटा, वो चाहे वो रिच पर्सन हो चाहे वो पुअर पर्सन हो, एक जितना ही उसको हम फूड में यूज़ करते हैं, ठीक है। And it was one of the most essential items of food. और ये भी आपको मालूम है कि भाई एक एसेंशियल आइटम है सॉल्ट जो है फूड का, ठीक है। The tax on salt and the government monopoly over its production. अब क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडिया में रहते हुए इंडिया के नमक पे क्या लगाया हुआ है, सॉल्ट लगा, सॉरी टैक्स लगाया हुआ है, और उसको मोनोपोली, उसको ही ब्रिटिश गवर्नमेंट को ही मोनोपोली राइट था कि वो उसका प्रोडक्शन कर सके, ठीक है। Mahatma Gandhi declare reveal revealed the most oppressive face of British rule. Mahatma Gandhi ji ने कहा कि इससे ज़्यादा ऑपरेसिव फेस ब्रिटिश रूल का, ठीक है, क्या हो सकता है कि एक छोटी सी चीज़ जो क्या है, जो सबके आ, सब कंज्यूम करते हैं, उस पर भी आ, क्या है, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसने क्या लगाया हुआ है, टैक्स लगाया हुआ है, ठीक है। इसलिए Mahatma Gandhi letter was in in a way an ultimatum. Mahatma Gandhi ji ने जो लॉर्ड इरविन को जो लेटर भेजा वो एक अल्टीमेटम था, एक चेतावनी थी। If the demand was not fulfilled by eleven March, और महात्मा गांधी जी ने उस लेटर में लिखा कि अगर ये जो डिमांड है इलेवन मार्च तक फुलफिल नहीं हुई, the letter stated the Congress would launch a civil disobedience campaign. तो अगर इलेवन मार्च तक उनकी जो डिमांड है वो नहीं मानी गई तो जो कांग्रेस पार्टी है, कांग्रेस जो है वो एक सिविल डिसोबीडियंस जो कैंपेन है वो लॉन्च करेगी। Irwin was unwilling to negotiate, लेकिन जो इरविन था वो मानने वाला नहीं था, ठीक है, वो अनविलिंग था उस बातचीत करने के लिए। So Mahatma Gandhi started his famous salt march accompanied by seventy eight of his trusted volunteers. इसलिए जब उनकी डिमांड नहीं मानी गई तो महात्मा गांधी जी ने अपने साथ कुछ जो 78 उनके जो ट्रस्टेड वॉलंटियर्स थे, अनुयायी थे, उनके जो फॉलोअर्स थे, उनको लिया, 78 फॉलोअर को लिया और उन्होंने अपनी जो फेमस जो सॉल्ट मार्च था उसको शुरू किया, ठीक है। The march was over 240 mile. अब जो पूरा जो ये मार्च था, ये जो उनकी यात्रा थी 240 माइल की थी, from Gandhi ji Ashram in Sabarmati to the Gujarati coastal town of Dandi. और ये जो मार्च था वो कहाँ से निकलना था, गांधी जी के आश्रम साबरमती से लेकर कहाँ तक पहुँचना था, जो कोस्टल एरिया था गुजरात का, डांडी तक, ठीक है।
The volunteers walk for for twenty four days. जो महात्मा गांधी जी थे और उनके सेवेंटी एट जो वॉलंटियर ट्रस्टेड वॉलंटियर्स थे, वो लगातार ट्वेंटी फोर डेज तक चलते रहे about ten mile a day ठीक है? और एक दिन में कितने माइल चले? केवल टेन माइल और कितना माइल उन्हें चलना था? टू फोर्टी माइल उन्हें चलना था और एक दिन में वो टेन माइल चले, ठीक है? Thousand came to hear Mahatma Gandhi whenever he stop जहाँ जहाँ महात्मा गांधी जी और उनके जो वॉलंटियर्स थे वो रुके तो थाउजेंड ऑफ जो पीपल जो थे महात्मा गांधी जी को सुनने के लिए आए and he told them what he mean by Swaraj ठीक है, इस महात्मा गांधी जी जो उनको सुनने के लिए आए तो महात्मा गांधी जी ने उनसे कहा कि उनके लिए स्वराज का मतलब क्या है and urged them to peacefully defy the British और महात्मा गांधी जी ने लोगों से कहा, लोगों से विनती की कि भाई वो ब्रिटिश रूल को uh, क्या करें, उनका विरोध तो करें लेकिन पीसफुली करें, कोई वायलेंस से न करें, ठीक है। On six April he reach Dandi और सिक्स अप्रैल को महात्मा गांधी जी और उनके जो वॉलंटियर्स थे वो डांडी पहुंचे and ceremonially ceremonially violated the law वहाँ पे उन्होंने जो लॉ था, सॉल्ट लॉ जो था वो वायलेट किया। Manufacturing salt by boiling sea water और जो सॉल्ट लॉ था वो कैसे वायलेट किया, उन्होंने क्या किया, जो वाटर था, सी वाटर जो था उसको बॉयल किया और उससे नमक बनाया, ठीक है। जो नमक बनाने का केवल जो मोनोपोली राइट था वो केवल किसको था, ब्रिटिश को था, लेकिन महात्मा गांधी जी ने ये जो राइट था वो तोड़ा और उन्होंने जो नमक था वो बनाया, ठीक है। This mark the beginning of the civil disobedience movement यहीं से जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है उसकी शुरुआत होती है। How was the movement different from the non cooperation movement हम देखेंगे कि जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट से किस तरह अलग था। People were now asked not only to refuse cooperation ठीक है। अब महात्मा गांधी जी ने लोगों से कहा कि वो केवल क्या है, लोग जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसका ही विरोध ना करे, उसका आ, उस आ, उसको कॉपरेट ही ना करे, बल्कि बल्कि with the British as they had had done in 1921 and 22 but also to break colonial laws बल्कि वो क्या भी करें, एक तो ब्रिटिश का कहना ना माने और दूसरा जो आ, उनके बनाए हुए जो लॉज हैं उनको कॉलोनियल कॉलोनियल लॉज जो है उनको ब्रेक करे, ठीक है। Thousand in different part of the country broke the salt law thousand of people जो थे अलग अलग कंट्री के अलग अलग पार्ट से उन्होंने सॉल्ट लॉ तोड़ा। Manufacturing salt and demonstrated in a front of government salt factories और उन्होंने क्या, क्या करके सॉल्ट बनाया, सबसे पहले तो महात्मा गांधी जी ने बनाया और उसके बाद थाउजेंड ऑफ पीपल जो थे उन्होंने भी इस लॉ को तोड़ा, उन्होंने सॉल्ट बनाया और जो गवर्नमेंट ब्रिटिश गवर्नमेंट की सॉल्ट फैक्ट्रीज थी वहां पे उसके आगे डेमोन्स्ट्रेट किया, प्रदर्शन किया। एट द मोमेंट स्प्रेड, अब ये जो मोमेंट था स्प्रेड हुआ। फॉरेन क्लोथ वाज बाइकॉटेड, जो विदेशी कपड़ा था उसका भी बाइकआउट किया गया, उसको भी नकारा गया, उसका उसका भी बाइकआउट किया गया। एंड लिक्वर शॉप पर पिकेटेड, जो लिक्वर शॉप थी, शराब की दुकानें थी, उसको लूट लिया गया। Peasant refuse to pay revenues, यहाँ तक कि जो पीजेंट थे उन्होंने भी रेवेन्यू देने से इनकार कर दिया और चौकीदारी टैक्स देने से इनकार कर दिया। विलेज ऑफिसर रिजाइन, जो विलेज के जो ऑफिसर्स थे उन्होंने अपने पद से रिजाइन किया। And in many place forest people violated forest law, यहाँ तक कि बहुत सारी जगहों पे जो फॉरेस्ट पीपल थे जिनका जो जीवन था फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट था और ब्रिटिश के आने से उन, उन पे क्या है बंदिशें लगी हुई थी, उन्होंने वो लॉस तोड़े और going into reserve forest, और वो कहाँ गए, रिजर्व फॉरेस्ट में गए जहाँ उनको अनुमति नहीं थी, लेकिन वो लॉ तोड़ के वो गए। To collect wood and graze cattle, और वहाँ से उन्होंने जो वुड था, लकड़ियाँ थी, उसको कलेक्ट भी किया और जो अपने कैटल से उनको ग्रेज भी करवाया, ठीक है। Worried by the development the colonial government began arresting the Congress leader one by one. अब जब ये सब चल रहा था तो जो कॉलोनियल गवर्नमेंट थी वो वरीड थी, चिंता में थी। उन्होंने क्या किया, एक एक करके जो कांग्रेस के जो लीडर्स थे उनको एक एक करके अरेस्ट करना शुरू कर दिया, ठीक है। This led to violence clashes in many places, यहाँ तक कि बहुत सारी जगहों पे बहुत सारा क्लैशेस भी हुआ। When Abdul Ghaffar Khan a devout disciple of Mahatma Gandhi, जो महात्मा गांधी के जो डिसिपल थे वो उनके जो शिष्य थे, ठीक है, Abdul Ghaffar Khan was arrested in April 1930, उनको भी अरेस्ट किया गया अप्रैल 1930 में, महात्मा गांधी जी के जो डिसिपल थे। Angry crowd demonstrated in the street of Peshawar. अब इन इसके विरोध में जो एंग्री क्राउड थी, यानी कि जो लोगों का, लोग जो गुस्से में थे, उन्होंने पेशावर की सड़कों पे प्रदर्शन करना शुरू किया, facing armed cars and police firing, ठीक है। इसमें क्या है, बहुत सारा जो उनको फायरिंग भी झेलनी पड़ी जो डेमोस्ट्रेटर्स थे। मैनी वर किल्ड, उनमें से बहुत सारे मारे भी गए। A month later when Mahatma Gandhi himself was arrested, और एक महीने बाद खुद महात्मा गांधी जी जो थे वो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा अरेस्ट किए गए। Industrial worker in Solapur attack police post, लेकिन जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स थे सोलापुर के, उन्होंने पुलिस पोस्ट पे, म्युनिसिपल बिल्डिंग्स पे, लॉ कोर्ट पे और रेलवे स्टेशन पे क्या किया, उन्होंने अटैक किया और structure them symbolise British rule, वो सारी उन चीज, उन सारी चीजों पे अटैक किया जो किसको सिंबलाइज करती थी, ब्रिटिश रूल को, यानी जिस पे ब्रिटिश का कब्जा था, ठीक है। A frightened government responded with a policy of brutal repression. अब क्या था, जो डेमोस्ट्रेटर ने तो ये किया, लेकिन जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो भी चुप रहने वाली नहीं थी, उन्होंने भी रिप्रेशन करना शुरू कर दिया, ठीक है। पीसफुल सत-, पीसफुल सत्याग्रही वर अटैक, जो पीसफुली सत्याग्रही थे उन पे भी अटैक किया गया। Women and children were beaten, जो विमेन थे चिल्ड्रन थे उनको बीट किया गया। And about one lakh people were arrested, और यहाँ तक कि वन लाख जो डेमोस्ट्रेटर्स थे, वन लाख जो पीपल थे उनको अरेस्ट किया गया ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। In such a situation Mahatma Gandhi once again decided to call off the movement. अब फिर से क्या हो चुकी थी, हिंसा हो चुकी थी, तो इस सिचुएशन में महात्मा गांधी जी, जी जो थे उन्होंने डिसाइड किया कि वो इस मूवमेंट को क्या करेंगे, कॉल ऑफ करेंगे। And entered into a pact with Irwin. अब वो क्या चाहते थे? महात्मा गांधी जी जो थे वो इरविन से पैक्ट चाहते थे, संधि चाहते थे, समझौता चाहते थे ऑन 5 मार्च 1931। तो ये जो आपके पास वन मार्क का क्वेश्चन आता है बेटा, गांधी इरविन पैक्ट, तो कब हुआ था? 5 मार्च 1931 में, ठीक है। By this Gandhi Irwin pact Gandhi ji consented to participate in a round table conference. अब गांधी जी जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए कहाँ गए? लंदन गए। And the government agree to release the political prisoner. अब जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो राजी हो गई कि जो पॉलिटिकल प्रिजनर थे उनको रिलीज करने के लिए। इन दिसंबर 1931, दिसंबर 1931 में Gandhi ji went to London for the conference. 1931 में, दिसंबर 1931 में महात्मा गांधी जी जो थे वो लंदन गए for the conference, but the negotiation broke down. लेकिन जिस पैक्ट के लिए वो वहाँ गए थे, ठीक है, वो नहीं हो पाई, बात नहीं बन पाई। एंड ही रिटर्न डिसअपॉइंटेड, और वो वापस इंडिया वापस आए डिसअपॉइंट होके, ठीक है। Back in India he discovered that the government had begun a new cycle of repression. अब जब वो इंडिया वापस आए तो उन्होंने देखा कि क्या है, जो इंडिया में देखा, उन्होंने देखा कि एक नए तरीका का रिप्रेशन हो रहा है, ठीक है, नए तरह, नए नए तरीके अपनाए जा रहे हैं लोगों को प्रताड़ित करने के लिए। Ghaffar Khan and Jawaharlal Nehru was both in jail. अब जो गफ्फार खान थे और जो जवाहरलाल नेहरू थे उनको दोनों को भी जेल डाला गया था। The Congress had been declare illegal, और जो कांग्रेस पार्टी थी उसको ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा इलीगल घोषित कर दिया गया। And a series of measure had been impose to prevent meeting. बहुत सारी सीरीज ऑफ जो मेजर्स थे वो अपनाए गए जिससे कि ये मीटिंग ना हो। डेमोन्स्ट्रेशन एंड बायकॉट, ठीक है, इनको न, न, न कोई डेमोन्स्ट्रेट कर सके और न कोई किसी चीज़ का विरोध कर सके। इसके लिए बहुत सारे तरीके अपनाए गए ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा इनको रोकने के लिए, ठीक है। With great apprehension Mahatma Gandhi relaunch the civil disobedience movement. अब इसी असमंजस में, ठीक है, इसी उसमें फिर से महात्मा गांधी जी ने क्या किया, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो था उसको फिर से लॉन्च किया। For over a year the movement continue, ठीक है, कुछ सालों तक मूवमेंट जो था वो चलता रहा। But by 1934 it lost its momentum, ठीक है, लेकिन 1934 में ये जो मूवमेंट था वो उसकी जो रफ्तार थी वो धीमे पड़ गई, ठीक है। अगला टॉपिक बेटा अगले उसमें, अगले वीडियो में, और इसके आप नोट्स बनाओगे।